Zoom को फ़ोन के साथ जब हम चलाते हैं तो उसमें bluetooth speaker जब हम कनेक्ट करते हैं तो उसमें आवाज़ नहीं आती है। ये मुझे प्रॉब्लम आ रही थी तो मैंने यूट्यूब पे ढूंढा तो इसका मुझे कोई वीडियो ठीक ठाक सा नहीं मिला जो मुझे, जिससे मुझे समझ आ सके कि क्या प्रॉब्लम है। तो अगर आप zoom को ब्लूटूथ कनेक्ट करके चलाना चाहते हैं और आपको bluetooth speaker में आवाज़ नहीं आ रही है फ़ोन में, एंड्रॉयड फ़ोन में, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको एक, अब मैं इसको बता रहा हूँ। देखिए आपको क्या करना है, zoom में जाके, ठीक है, zoom में जा करके आपको सेटिंग्स में जाना है। आप zoom में गए पहले, फिर आप सेटिंग्स में गए, फिर आप वहाँ पे जाएंगे मीटिंग में, नीचे जो मीटिंग लिखा होता है, और उसके बाद आपको वहाँ पे मिलेगा यूज़ ओरिजिनल साउंड, ठीक है, वो आपको ऑन कर देना है। जो एक ऑन ऑफ का बटन होता है तो उसको ऑन कर देना है। ये आपको तब करना है जब आपकी, आप किसी भी मीटिंग में नहीं हैं, ठीक है, अभी मीटिंग आप नहीं कर रहे हैं, उसमें जाके इसको कर देना ऑन। समझ गए? zoom में जाना है, उसके बाद सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद मीटिंग में जाना है, मीटिंग्स में, और यूज़ ओरिजिनल साउंड को ऑन कर देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे गड़बड़ हो रही थी मेरे से, तो आप इसको ध्यान से समझ लीजिए। आपको क्या करना है कि पहले मीटिंग, जैसे किसी से आप वीडियो चैटिंग कर रहे हैं तो उससे पहले आपको इसको ऑन कर लेना है, ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लेना है फ़ोन में, बिना मीटिंग चलाए। अभी फ़ोन से कनेक्ट हो गया आपका ब्लूटूथ, उसके बाद तब आपको zoom की मीटिंग ऑन करनी है या ज्वाइन करनी है या न्यू मीटिंग करना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि मोर में जाके, मोर में जाके एनेबल ओरिजिनल साउंड कर देना है। मोर में जाकर के अनेबल ओरिजिनल साउंड कर देना है, तो उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फिर जब आप मेन अपना मीटिंग वाले पेज पे आएंगे तो वहाँ पे ऊपर लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दिखेगा ब्लूटूथ ऑन करना है या ऑफ करना है। तो ये इसका सिस्टम है जो कि मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। मेरी तरह और भी कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप इसको करके देखिएगा, कुछ नहीं हो तो आप मुझे कमेंट करिएगा। Thank you very much.